हमारा क्वेश्चन है, a mosquito net over a over a 7 feet into 4 feet bed is 3 feet height. The net has a hole at one corner of the bed through which a mosquito enters the net. पहले तो हम एक मॉस्किटो नेट बना लेते हैं, हम उसके डायमेंशंस दे रखी हैं। मॉस्किटो नेट जो है ये बन गया हमारा मॉस्किटो नेट। अब उन्होंने, अब इसके डायमेंशंस लिख लेते हैं। उन्होंने कहा है 7 फीट इसकी लेंथ है, 4 फीट इसकी विड्थ है और 3 फीट इसकी हाइट है। अब वो क्वेश्चन क्या कह रहा है, the net has a hole at one corner of the bed through which a mosquito enters the net. एक कॉर्नर में उसके होल है और वहाँ से मॉस्किटो एंटर कर जाता है और it flies and sits at the diagonally opposite upper corner of the net. मतलब मच्छर कहीं यहाँ से एंटर हुआ है, यहाँ पे होल है, वो यहाँ से एंटर हुआ और डायगनली ऑपोजिट अपर कॉर्नर में जाके बैठ गया। मतलब डायगनली इसका ये हुआ ऑपोजिट कॉर्नर, डायगनली ऑपोजिट ये कॉर्नर हुआ और अपर कॉर्नर में बैठा मतलब यहाँ पे। तो मच्छर जो है वो उड़ के यहाँ से गया, फिर यहाँ पे बैठ गया। ठीक है, तो अगर यहाँ से हम एक डायगनल खींच ले, उसका क्वेश्चन है find the magnitude of the displacement of the mosquito taking the hole as the origin, the length of the bed as x axis, width as y axis and uh, vertically up as z axis. Write the component of the displacement vector. तो हम इन्हें नाम देते हैं, इसे हम A लिख लेते हैं, इसे O लिख लेते हैं, इसे B लिख लेते हैं, इसे O लिख लेते हैं। ठीक है, अब हम इसी चीज़ को, वो कह रहा है डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड निकालना है, तो उसकी डिस्प्लेसमेंट क्या हुई, यहाँ से यहाँ तक की हुई उसकी डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। अब वो यहाँ वहाँ घूम के तो नहीं गया, वो सीधा यहाँ से यहाँ पे गया, तो डिस्प्लेसमेंट हमारी यही होएगी। ठीक है, अब हम इसी, इसी डायग्राम को सेपरेटली लिखें तो ये कुछ ऐसा दिखेगा।
ठीक है, ओ ए बी। अब अगर हम ओ ए निकालें, ओ ए हमारा कैसे आएगा, ओ ए निकालें अगर हम, O A vector equals to seven square plus four square under root forty nine plus sixteen, seven square ये फोर स्क्वायर ये, इन दोनों का निकालेंगे तो रिजल्टेंट हमारा यही आएगा। तो हमने ये रिजल्टेंट निकाल लिया, तो इसकी, इसकी हम मैग्नीट्यूड निकाल रहे हैं रिजल्टेंट की। अगर हम इसको और इसको इन दोनों का रिजल्टेंट निकालेंगे तो हमारा यही वेक्टर आएगा ना, तो हम ये वेक्टर निकाल रहे हैं अभी। तो उसके लिए हमने फॉर्मूला लगाया और हमारा आंसर आया अंडर रूट सिक्सटी फाइव। तो हमारे पास आ गया यहाँ पे अंडर रूट सिक्सटी फाइव, और यहाँ पे ये जो हाइट थी ये हमें पता है थ्री फीट है। अब हमें निकालना है ओ बी। अब ओ बी निकालना बहुत आसान हो गया। ओ बी का मैग्नीट्यूड आ गया root sixty five square plus three का square whole under root equals to sixty five plus nine under root root seven root seventy four feet. ये आ गया हमारा मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट, ये वाला, ये वाला हमारा आ गया मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट हमारा आया seventy four, under root seventy four feet. ठीक है, अब उसने बोला है एक्स वाई और जेड कंपोनेंट भी लिखने हैं, तो ये तो सिंपल है। एक्स कंपोनेंट जो है वो सेवन है, वाई कंपोनेंट जो है वो फोर है और जेड कंपोनेंट सिमिलरली थ्री है। ठीक है।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।